नमस्कार दोस्तों, आज समाने जागरूपता का अगले टॉपिक को पढ़ाऊंगे जिसमें फुटवाल है अप्रेल 2019 तक उपलब्द जानकारी के अनुसार निमलिखित में से कौन सा देश नविंतम फीफा विश्व फुटवाल रैंकिंग में पहले अस्थान पर है ति यह हो जागा विलजियाम, क्या हो जागा विलजियाम वर्तमान में विलजियाम फीफा विश्व फुटवाल रैंकिंग में पहले अस्थान पर काविज जिसके बाद फ्रांस, ब्राजिल, इंगलेंड और पूर्तगाल की टीमें काविज है भारते फुटबाल टीम फीपा रैंकिक में 101 में अस्थान पर है फीपा बिस्टो कप 2018 का विज्जेता फ्रांस है 2022 बिस्टो कप के 22 में संक्रण का आयोजन कतर के दोहा सहर में होगा अगला प्रश्ण है भारते फुटबाल टीम के कपतान अर्जिन्टीना के लियो नेल मिस्सी के साथ सक्रे खिलाडियों के बीच सरवाधिक गूल करनी वाले दोसरे अंतराष्टे खिलाडी है ति हो जाएगा कौन है तो सुनील छेतरी क्या हो जाएगा सुनील छेतरी सुनील छेतरी एक नेपाली मोल के परसिद भातिय फुटबाल है यह सुरी वह अभी आई लिंग के में बंगलोरू फुटबाल कलग के लिये खिलते हैं और इस टीम के कपतान भी है वह अर्जेंटीना की लियो नेल मेसी के साथ सक्री खिलाडियों की बीच सरवादिक गोल करने वाले दूसरे अंतराष्टी खिलाडी है अगला है 2018 में किस देश ने फीफा बिच्व कप का किताब जीता था तीयो जगा फ्रांस फीफा बिच्व कप 2018 का किताब फ्रांस ने क्रोएसिया को हरा का जीता इसका आयोजन रोस में किया गया था अगला फुटबाल विश्व कप 2022 में कतर की राजानी दोहा में आयुजित होना है अगला है फीफा विश्व कप 2018 का विजेता कौन है तियो जाएगा फ्रांस अगला प्रश्व है फ्रांस की रूस में 2018 फीफा जीत के बाद खिलाड़ी और प्रवंध की रूप में विश्व कप जीतने वाला कौन सा तिसरा व्यति बन गया था तियो जाएगा डीडी एर देश चांपस क्या होजागा डीडी एर देश चांपस फ्रांस द्वारा 2018 फीफा जीत के बाद खिलाड़ी और प्रवंध के रूप में विश्व कप जीतने वाला डीडी एर देश चांपस तिसरा व्यक्ति बन गया इससे पहले 1998 में फ्रांस जी ने दीन जी दान दूसरे व्यक्ति बने कौन बने थे जी ने दीन और जी नाद दूसरे व्यक्ति बने अगला है यूरो फुटबाल चैंपियनसीप 2016 में किस टीम को हरा कर पूर्तगाल ने चैंपियनसीप जीती थी दियो जाएगा फ्रांस यूरो फुटबाल चैंपियनसीप 2016 से 10 चुलाई 2016 की बीच खेले गए इस चैंपियनसीप में पूर्तगाल की टीम ने फ्रांस को हरा कर जीता भारतिय फुटबाल की निम्लिखित में से किस राष्ट्रे प्रतियोगिता का आरंभ 1945 में हुआ था ते हो जागा DCM Cup क्या हो जागा DCM Cup आगे है संतोस ट्रोफी 1941 डुरंड कप 1888 और DCM Cup 1945 या फुटबाल टूर्नामेंट दिल्ली में 1945 में सुरू हुआ या देश का वह टूर्नामेंट है जिसमें BBC टीम को खिलने के लिए आमंत्रित किया गया था अगला प्रस्ण है किस देश में कोपा अमेरिका 2015 जीता थी हुआ गाँजागा चीली चीली ने अरजिन्टीना को हरा कर कोपा अमेरिका 2015 अपनी नाम किया जबकि वर्स 2019 में मेजवान देश ब्राजिल ने पेरु को 3-1 से हरा कर नवी बार कोपा अमेरिका 2019 का खिताब अपनी नाम किया अगला है 2016 में व्रिक्स U17 फुटबाल कप का आयोजन किस देश में होगा तियोजाएगा भारत में वर्स 2016 में व्रिक्स U17 फुटबाल कप का आयोजन भारत में होगा इस कप में व्रिक्स संगटन के देश ब्राजिल रूस भारत चीन साउत फेरिका भार लेंगे यह फुटबाल कप भारत में होनी वाले आगामी आठवे ब्रिक्स सम्मेलन तथा पहली बार गोवा भारत में ख भारती महिला कौन है तीवर्यगा एस विजया लच्मी भारती महिला 17 चैंपियंशीप की सुरुवात वर्स 1974 में हुई थी सतरंज की ग्रांड मास्टर बननी वाली पहली भारती महिला एस विजया लच्मी है इन्हें अर्जन पुरुसकाश्यस नवाजा जा चुका है अगल लिखित में से कौन सी कंपनी भारत की किरिकेट टीम के लिए अधिकारिक प्रायोजक है तो कौन सा है तिया हो जाएगा पेटियम क्या हो जाएगा पेटियम भारत की किरिकेट टीम की अधिकारिक आयोजक है या कंपनी वर्स 2030 तक भारते किरिकेट टीम की टाइटल इस्पांस बनी रहेगी आगे है 22 से 26 नौबर 2019 तक भारती इलिकेट टीम ने अपना पहला दिन रात टेश्ट मैच कहां कि विरुद खेलाती हो जाएगा बांगला देश 22 से 26 नौबर 2019 तक भारती किर्केट टीम ने अपना सबसे पहला दिन रात टेश्ट मैच बांगला देश के विरुद कोलकाता के एडन गौर्डेश किर्केट इस्टेडियम में खेला 27 नौबर 1989 को पहली बार वन डे मैच दिन रात में खेला गया भारत में किर्केट भारती किर्केट नियंतरण बोर्ड वी सी सी आई द्वारा संचालित किया जाता है जिसके वर्तमान अध्यच सौरव गांगोली है तथा भारती किर्केट टीम के मुख्य कोच रभी सास्री है ये सब 2019 का है इस पर धान दिजेगा अगला प्रश्ण है वर्स 2018 में निम्रिखित में से कौन सी टीम आई पेल ट्रोफी की बिजेता थी थी हो जाएगा चिन्नाई सूपर किंग्स वर्स 2018 आई पीयल के इगरावि संसक्रण का खिताब चिन्नाई सूपर किंग्स ने जीता था वर्स 2019 इंडियन प्रीमियन लिंग आईपियल के 22 में संक्रड में मुंबई इंडियन्स नेचे नई सूपर किंग्स को फाइनल मुकाबले में एक रंग से हरातिर वे चौथी बारिया किताब जीता अगला प्रश्ण है किर्केट 200 कप 2019 में निमलिखित में से किस देश की टीम अपने सभी मैच हार गई थी अफगानिस्तान किरकेट 200 कप 2019 में अफगानिस्तान टीम अपने सभी मैच हार गई थी जबकि फाइनल विजेता इंगलेंड और उप विजेता निर्जी लेंड थी अगला है विदर्व ने 2018-19 रडजी ट्रोफी टूर्णामेंट जिता फरवरी 2019 में नागपूर में फाइनल में उनसे निमलिखीत में से किस टीम को हराया था तियवजाएगा सवराष्ट्र 2018-19 रडजी ट्रोफी का फाइनल मैच तीन फरवरी 2019 को विदर्व और राष्ट्र के मदे खेला गया जिसमें विदर्व ने सौराष्ट्र को 88 रण से हरा का टूर्णामेंट का खिताब अपने नाम किया रडजी ट्रोफी की सुर्वात सन 1934 में होई थी सबसे अधिक मुंबई ने 41 बारिया खिताब अपने नाम किया अगला प्रश्ण है मार्च 2019 तक उपलब्द जानकारी के अनुसार ICC अंतराष्टी टेस्ट रैंकिंग में नमबर टू पर आने वाली किर्केट टीम का नाम क्या है तिये हो जाएगा निवजी लेंड मार्च 2019 तक उपलब्द जानकारी के अनुसार ICC अंतराष्टी टेस्ट रैंकिंग में नमबर टू पर आने वाली टीम निवजी लेंडर पहले अस्थान पर भारत है किस भारती महिला बल्लिवाज का भाई जिला अस्तर पर किर्केटर है तिये हो जाएगा इस्मिती मंधना क्या हो जाताएगा इस्मिती मंधना भारती महिला किर्केट टीम की बल्लिवाज इस्मिती मंधना का भाईस रवड जिला अस्तर का किर्केटर है इस्मृती मंधाना को 10 अप्रेल 2019 को लीडिंग बुमेन किरिकेटर आप द इयर घोसित किया गया अगला प्रस्ण है IPL 2019 सीजन के लिए दिल्ली कैपिटल के कप्तान के रूप में किसे चुना गया तो स्रेयस अयर IPL 2019 सीजन के लिए दिल्ली कैपिटल के कप्तान के रूप में स्रेयस अयर को चुना गया IPL 2019 इंडियन प्रीमियन लिंग का 12 संस्क्रण था इस लिंग की विजय टेम मुंबई इंडियन से रही इसने 24 बारिया खिताब जीता अगला है किर्केट बिश्वकप 2019 के बाद अंतराश्टे किर्केट परिसद ICC के नए CEO का नाम बता ये दियो जाएगा मनु साहनी किर्केट बिश्वकप 2019 के बाद अंतराश्टे किर्केट परिसद ICC के नए CEO मनु साहनी है बर्दमान में ICC के चेर मैंसरी ससांक मनुहर व अध्यस जहीर अबास है ICC का मुख्याल है दुबई सन्यूक्त अरब अमिरात में है इसकी अस्थापना 15 जून 1909 में की गई थी अगला है इंडियन प्रीमियम लिंग IPL ट्रोफी 2019 ने लिखित में से किस टीम ने जीता था तियो जाएगा मुंबई इंडियन्स इंडियन प्रीमियर लिंग IPL ट्रोफी 2019 का फाइनल मुकाबला मुंबई इंडियन्स तथा चेनई सूपर किंग के बीच था जिसमें मुंबई इंडियन्स ने चेनई सूपर किंग को एक रन से हरा कर जीत दर्ज किया मुंबई इंडियन्स का यह चोथा IPL खिताब है IPL 2019 का फाइनल मुकाबला है दराबाद में राजिव गांधि अंतराष्टे किर्केट इस्टेडियम में खेला गया अगला है दचिड अफिरका की उस पुर्व खिलाडी का नाम क्या है जो वर्तमान मी 2019 सीजन के लिए रायल चैलेंजर्स बंगलोर आज सीबी किर्केट टीम का मुक्य कोच यह हो है गैरी किर्स्टन आगे है इसमें गैरी किर्स्टन भूत पुर्व दचिड अफिरका की किर्केटर और रायल चैलेंजर्स बंगलोर के बर्तमान को छे मुक्यता सलामी बल्लिवाज की रूप में उन्होंने 1993 और 2004 के वी दचिड अफिरका के लिए 101 टीस्ट मैच और 181 दीवसी अंतराश्टी मैच खेलें किर्स्टन ने 1993 में आस्ट्रेलिया की खिताब मेज बॉर्ण में अपना टीस्ट केरियर की शुरुआत की अगला है जुलाई 2015 ने जिन्बाले के विरुद एक दीवसी अंतराश्टी इवं टीट्वंटी स्रेंखला के लिए किस भारती क्रिकेक्टर को कप्तान का उत्तरदाई तो सौपा ग्याती होजाएगा अन्जिंक्या क्या होजाएगा अन्जिंक्या रहाडे जिन्हे जुलाई 2015 के दोरान जिन्बाले के विरुद एक दीवसी अंतराश्टी इवं टीट्वंटी स्रेंखला के लिए भारती क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया ग्या था अगला है किस किर्केट खिलाडी ने सरव प्रथम एक दीवसी अंतराश्टी किर्केट मैचों में 12 सतक बनाया था तो सचीन तिन्दुलकर ने सरव पर्थम एक दिवसी अंतराष्टिय किर्केट मैच में 12 सतक भारत के सचीन तिंदुलकर निसाउत अफिरिका के खिलाप 2010 में बनाया दूनी लया के गेवल 5 खिलाड़ी है एसे हैं जो एक दिवसी किर्केट में 12 सतक लगाए है अगला है वर्स 2016 में बिस्व किर्केट 2020 प्रतियोगिता किस देश में आयोजित होनी है तियोज़ागा भारत में आई सी सी टी ट्वांटी बिस्व कर्फ 2016 आठ मार्च से 3 अप्रेल के विच भारत में खेला गया फाइनल मैच 3 अप्रेल को कोल करता एडेन गॉर्डेन में हुआ जिसमें वेश्ट इंडेज बिजेता तथा इंगलेंड उप बिजेता थी आई सी सी टी ट्वांटी ट्वांटी बिस्व कप 2020 आउस्ट्रेलिया में प्रस्तावित है अगला प्रस्ण है टेस्ट किर्केट में 13 सतक बनाने वाला प्रथम भारतिय किर्केटर कौन था तियो जागा विरेंद्र सहवाग टेस्ट किर्केटर में 13 सतक बनाने वाला एक मात्र भारतिय किर्केटर कौन प्रस्वाग में 28 मार्च 2004 को मुलतान इस्टेडिम में पाकिस्तान के खिलाप 309 रन बना कर यह उपलबदी हासल की यह उपलबदी हासल करने वाले यह भी सुखे हैं अठारवी बल्ले बाज है उन्होंने वर्स 2008 में साहुत अफिरिका के खिला पुनह 319 रन बना कर टेस्ट किर्केट में दो 13 सतक लगाने वाले ब्रेंड मैन ऐस्ट्रेलिया के बाद दोनिया के दूसरे किर्केटर है उन्होंने अपने टेस्ट केरियर में दो बार 12 सतक भी लग अगला है इनमे से किन्ही वर्स 2015 का वी सीसी आई किर्केटर के लिए मनोनित किया गया है तियर जगा बिराट कोहली भारत के देस्ट किर्केटर के कप्तान बिराट कोहली को वर्स 2015 वी सीसी आई किर्केटर मनोनित किया गया था बी सी सी आई किरिकेटर प्रुसकार की सुरुवात 2006-2007 में होई थी अगला है दिसम्ब्र 2015 में भारत बनाम दच्छिर अफेर का टेस्ट स्रीज में मैन आफ दस्रीज कौन था तियो ज़ार रवी चंडरन अस्वीन दिसम्ब्र 2015 में भारत बनाम दच्छिर अफेर का टेस्ट स्रीज में मैन आफ दस्रीज 31 विकेट लेने वाले भारती गेदवाज रवी चंडरन अस्वीन को दिया गया था अगला है बिसमी किस दिस द्वारा किरकेट में सर्व प्रथम 901 दिवसी अंतराश्टी मैच खेले गए थे तियो ज़ागा भारत में भारत में धर्मसाला में न्यूजी लेंड के खिलाब खेले जा रहा है पहले वंडे 2016 अक्टूबर 2016 की साथ ही 900 वंडे मैच खेलने का रिकार अपनी नाम कर लिया ध्यातब है कि वर्स 1971 में वंडे किरकेट की सुर्वात होई थी भारत ने पहला वंडे इंगलेंड के बुरुद 1974 में खेला अगला प्रश्र है वर्ड आफ कंट्रोल फर किरकेट इन इंडिया BCCI ने भारत यहां बताना है किरकेट को बढ़ावा देने के लिए UN Environment के साथ एक आसे पत्र LOI पर हस्ताक्षर किये तीम जागा हरा BCCI ने भारत में हरा किरकेट को बढ़ावा देने के लिए UN Requirement के साथ एक आसे पत्र हस्ताक्षर किया इस सार्चेदारी का उद्देश भारत में परियावरणी चुनोतियों के बारे में जानकारी फैलाना है जिससे सतत समाधान की तरह बढ़ा जा सके अगला है उस भारती गेद वाज का नाम बताए जो एक दिवस्य अंतराष्टी मैचों में 100 विकेट लेनी वाला सबसे तेज भारती बन गया यह है मोहमद समी भारती तेज गेंद बाज मोहमद समी ने जनवरी 2019 में निवजी लेंड के खिलाब खेलते हुए एक दिवस्य अंतराष्टी मैचों में सबसे तेज 100 विकेट 56 मैच लेनी वाले पाले भारती गेंद वाज बनने का गौरों प्राप्त किया तेज गेंद बाज जस प्रित बुम राह दूसरे गेंद बाज जिन होने 57 मैचों में 100 विकेट पूरे किये अगला प्रस्ण है निमलिखित में से सुलेमित नहीं है कौन सा सुलेमित नहीं है इसमें हो जाएगा महात्मा गांधी इस्टेडियम मेरठ ये सुलेमित नहीं है महात्मा गाधी इस्टेडियम तमील नाड के सलेम जीले में इस्तिथे सन 1972 में अस्थापित इस इस्टेडियम पर अब तक साथ बार प्रथम स्रेडी के क्रिकेट मैच आयोजित किये जा चुके हैं निमलिखित में से किसनी टी-20 अंतराश्टी मैचों में सरवाधिक छक्के मार का रिकार्ड अस्थापित किया था तियो जागा क्रिस गेल 20-20 चैंपियंशिप मैच में बेश्ट इंडिज ने इंगलेंड के अपेच्छा किरित बड़े लच्छ को बौना साबित करके 6 विकेटर से धामा के दाज जीत दर्ज के गेल को पहले ओवर में खेलने का मौका नहीं मिला इसके बाद इस्टेरियम के चारो तरप उनके छक्कों की धूम रही बाए हाथ में बल्ले बाज 48 गेदो पर नाबाद 100 रन की धामा के दार पारी खेली जिसमें 11 छक्की और 5 चौक के सामिल है गेल ने अपनी इस पारी के दोरां T20 अंतराश्टी क्रिकेट मैच में सरवाधी छक्के जडने का रिकार्ड बनाया अगला है हाल ही में अंतराश्टी क्रिकेट काउंसिल के अध्यच के रूप में किसे चुना गया यह हो जागा जहीर अब्बास क्या हो जागा जहीर अब्बास अंतराश्टी क्रिकेट काउंसिल के अध्यच के रूप में जून 2015 जहीर अब्बास को चुना गया अब्बास में अंतराश्टी क्रिकेट परिशत के मुख्य कारिकारी अधिकारी CEO मनु साहनी को नियुक्त किया गया अगला टॉपिक है एथलेटिक्स इसमें प्रस्न है भारत का पहला राश्टी खेल विश्व विद्याले किस राजी में अस्थापित किया गया तियो जागा मरीपूर में भारत का पहला राश्टी खेल विश्व विद्याले मरीपूर में अस्थापित किया गया है ये खेल यों सारी रिख सिच्छा के छेतर में भारत सरकार द्वारा अस्थापित पहला केंदरी बिश्व विद्याले है अगला है बिश्व जूनियर एथलेटिक्स में स्वड जीतनी वाली पहली भारती महिला कौन है तिया जाएगा हीमा दास आगे है इसमें हीमा दास ने फिन लेंड के टामपीर में आई एएएफ बिस यू ट्वंटी चैंपियन में महिलाओं की चार सो मीटर दोड में पदक जीत कर इतिहास बनाया अगला है बेटमिंटन के प्रस्ण इसमें है जुलाई 2018 में बैंकोक में आई जु थाई लेंड ओपिन वर्ड टूर सूपर 500 बेटमिंटर टूर्णा मेंट महिला एकल किसने जीता था तिया हो जाएगा नोजुमी ओकुहारा एक जापानी वेटमिंटन खिलाडी है उन्हों ने जुलाई 2018 में बैंकोक में आई जु थाई लेंड ओपिन वर्ड टूर सूपर 500 बेटमिंटर टूर्णा मेंट महिला एकल को जीता था थाई लेंड ओपिन 2019 के पुरुस यूगल वर्ड का किताब अस्थाई त्वर साई राज दैंकी रेटी और चिराग सिट्टी ने जीता अगला है उबेर कप जिसे कभी कभी महिलाओं का वर्ड टीम चैंपियंशिप कहा जाता है एक प्रमुख अंतराष्टी बेटमिंटर प्रतियोगिता है जिसे में महिलाओं की राष्ट्रिय बेटमिंटर टीमों की द्वारा भाग लिया जाता है किस टीम ने उबेर कप 2018 जीता था ती हो जाएगा जापान उबेर कप जिसे महिलाओं की वर्ड टीम चैंपियंशिप भी कहा जाता है एक प्रमुख अंतराष्टी बेटमिंटर प्रतियोगिता है जिसमें अलग अलग देशों की महिलाओं की राष्ट्रिय बेटमिंटर टी था उबेर कप वर्ष 2018 का खिताब जापान देश की टीम ने जीता था उबेर कप का यह सताइस्वा संकरण था अगला प्रश्ण है थामस कप जिसे कभी कभी 200 पूर्षों की टीम चैंपियनशिप कहा जाता है खेल की वेस्विक सासी निकाय बेटमिंटर वर्ड फेडरेशन के सदस्य राष्ट्रों का प्रतिनिदितो करने वाले टीमों में एक आंतराष्टी बेटमिंटर प्रतियोगिता किस टीम थामस कप 2018 जीता थी होजागा चीन क्या होजागा चीन पुर्सों की बैटमिंटन टीम प्रतियोगिता 2018 का आयजन बैंकोक थाइललेंड में संपन हुआ इसमें फाइनल में चीन ने जापान को हरा कर थामसकप जिता थामसकप का यह तीस्वा संस्क्रण था अगला है की स्रीकांत ने भारत में किस खेल के लिए अरजुन पुरुसकार जीता तीम जाएगा बैटमिंटन की स्रीकांत भारत के प्रसीद बैटमिंटन खिलाड़ी है इन्हीं वर्ष 2015 में अरजुन पुरुसकार तथा 2018 में पदम सिरी पुरुसकार से नवाजा गया अगला प्रस्ण है मार्च 15 मार्च 2015 को बैटमिंटन चैंपियन सीप स्वीस ग्रांड प्रिक्स गोल्ड का बिजेता कौन था तीम जाएगा की स्रीकांत 15 मार्च 2015 को बैटमिंटन चैंपियन सीप स्वीस ग्रांड प्रिक्स गोल्ड बिजेता भारती बैटमिंटन खिलाडी के स्रीकांत के दंबनी स्रीकांत थे इन्होंने विक्टर एलेन जन्स को हराकर यह पुरुस एकल ट्रोफी जीती थी अगला है हांकी के प्रस्ण हांकी का प्रस्ण है वर्स 2016 के हांकी पुरुस जूनियर वर्ल्ड कप प्रतियोगिता का आयोजन कहां होना है तीम जाएगा लखनव यह 2016 का है वर्स 2016 के हांकी पुरुस जूनियर विश्ण कप प्रतियोगिता का आयोजन लखनव में होना प्रस्तावी थे वर्स 2018 में पुरुस हांकी कप में बेल्जियम ने नीदन लेंड को हराकर 200 चैंपियन बना यह होकी 200 कप ओडिशा की राज़ानी भूनेश्वर के कलिंगा इस्टेडियम में खेला गया था अगला प्रस्न है आगा खान गोल्ड कप किस खेल से संबंदित है तीये हो जागा फुट बाल से खेल था उससे संबंदित प्रमुख कप या ट्रॉफिया होकी आगा खान कप नेहरू ट्रॉफिय और ध्यान चंद्र ट्रॉफिय किरिकेट का रडजी ट्रॉफिय इरानी ट्रॉफिय बिर्ला ट्रॉफिय फुटबाल का डुरंड कप वीसी राय ट्रॉफिय संतुष ट्रॉफिय आगा खा गोल्ड कप वेट मिंटन नारंग कप चड कप अम्रित दिवान कप अगला प्रस्ण है पंजाब के किस गाउं ने हांकी के सरवाधिक ओलंपिक खिलाड़ी दिये हैं तियर रहेगा संसार पूर आगे है इसमें संसार पूर पंजाब राज के जालंधर जिल्ले का एक गाउं है इस गाउं में से ओलंपिक में होके के सरवाधिक खिलाड़ी दिये गए हैं गुरु देव सिंग उधम सिंग दर्शन सिंग कर्नल बलवीर सिंग और कर्नल गुर मीत सिंग आधि अगला फार्मूला रेप के प् जो है निमलिखीत में से किसनी एसेन ग्रांड प्रेक्स 2015 जीता तिये हैं लुएस हैमिल्टन क्या हैं लुएस हैमिल्टन रसियन ग्रांड प्रेक्स 2015 सोची रूस में संपन हुआ लोईस हैमिल्टन मर्स डीज एफजी ने सेवाश्टियन वेटर को पीछे करके अपनी वर्स 2015 की नवी फार्मुला एक रेस जीता रसियन ग्रांड प्रेक्स वर्स 2017 की वी जीता वाइल टेरी बोटास मर्स डीज है अगला है बास्केट बाल इसमें है लेबोर्न जेम्स कौन सा अंतराश्टिक खेलर खेलते हैं तीर जागा बास्केट बाल लेबोर्न जेम्स एक प्रसीद बास्केट बाल खिलाड़ी है एक ये एन बी ए रूकी आपड़ इयर 2003 से 2004 जीतने वाले पहले के क्लीव लेंड कैवेलियर्स खिलाड़ी है अगला है खेल बीविद के प्रस्न इसमें है पदम सिर्डी से सम्मानित प्रसांती सिंग किस खेल की खिलाड़ी है ये जागा बास्केट बाल के प्रसांती सिंग एक बिख्यात बास्केट बाल खिलाड़ी है प्रसांती का जन् पांच मई 1984 को बनारस में हुआ था प्रसांती सिंग भाती राश्ट्री महिला बास्केट टीम में सूटिंग गार्ड है वस 2019 में उन्ही राश्टी नागरीक पुरुसकार पदम स्री से समानित किया गया है वह भारत की पहली बास्केट बाल खिलाडी है जिने इस पुरुसकार से समानित किया गया है अगला प्रश्ण है वर्ल्ड पुलीस एंड फायर गेम्स 2019 निम्रिकित में से किस देश में आयोजित किया गया है यह हो जाएगा चीन क्या हो जाएगा चीन आगे है इसमें वर्ल्ड पुलीस एंड फायर गेम्स 2019 का आयोजर 8 अगस्त 2019 के बीच चीन के चेंग्टू में किया गया इस खेल अस्परधा में एक दमकल कर्मी पुलीस अपसर इत्याद विभीन कानून प्रवर्तन इजेंसियों के कर्मचारी और सीमा सुल्क के लगभग 10,000 एथलिट्स ने हिस्सा लिया CISF के कर्मचारी ने भारत का प्रतनी धित व भीभीन इन्वेट्स में किया भारत में वर्ल्ड पुलीस एंड फायर गेम्स में कुल 10 पदक जीते वर्स 2021 में वर्ड पुलीस एंड फायर गिम्स का आयजन नीदरलेंड के राटर डेम में किया जाएगा अगला है निमलिखित में से कौन सा टूर दी फ्रांस 2019 का विजेता है तियो जाएगा इगन वर नेल क्या हो जाएगा इगन वर नेल 2019 टूर दी फ्रांस का 106 वां संस्क्रण था जो साइकलिंग के तिन ग्रेंड टूर में से एक था इसके विजेता कोलंबिया के इगन वर नेल रहे अगला है किस राष्ट ने 2019 विश्व जल केड़ा प्रतियोगिताओं वर्ड इक्वेर्टिक चेंपियनशिप का आयोजन किया तियो जागा दच्छिर कोरिया विश्व जल केड़ा प्रतियोगिता 2019 का आयोजन दच्छिर कोरिया में हुआ था इस प्रतियोगिता में भारत की तरफ से सजन प्रकास विरजवल, खाड़े, कौसल, रावत, स्रीहरी, नतराजन, ललीट, एसपी और आर्यन, निहरा ने भाग लिया था जर्मनी, इटली और जापान के बाद दच्छिर कोरिया इस खेल का आयोजन करनी वाला चोथा राश्टर है अगला है एड मीरल कप किसे से संबंदित है तो ये नौकायान से संबंदित है एड मीरल कप, अमेरिकन कप, वेली गटन, ट्रॉफी नौकायान से संबंदित है अगला प्रस्न है दोस्तों, निवलिखित में से किसका मिलान सही रूट से किया गया है तो इसमें हो जाएगा बी, सईफ रगा, बी सी राय ट्रॉफी, फुटवाल, नेहरू ट्रॉफी, नौकायारेस, बी सी राय ट्रॉफी, फुटवाल, होलकर ट्रॉफी, ब्रीज, और रिलायन्स कप किरिकेट अगला है लिमबा राम निम्रिखित में से किसमें अपने सरूच प्रदर्सन के लिए जाने जाते हैं तियोजगा धनुस बिद्या लिमबा राम एक भार्तिय तिरन दाज है ये अंतराष्टी प्रतियोगता तथा उलम्पिक में तीन बार भारत का प्रत्निधित्व किये हैं उन्हों ने सन 1952 तिरंदाजी विस रिकार्ट की बराबरी ACI तिरंदाजी चैंपियन सीप गीजिंग में की इन्हों नियवर्स 2012 में पदम स्रीप रुसकार से सम्मानित किया गया है अगला है लाल बहादू सास्त्री स्टेडियम इस्तित है कियो जाएगा है दराबाद में लाल बहादू सास्त्री स्टेडियम जिसे पहले फुटबाल और किर्केट का फतिय मैदान की नाम से जाना जाता था है दराबाद तिलंगाना में इस्तित है इस स्टेडियम का नाम सन 1967 में बदल कर पुरु प्रधान मंत्री की नाम पर लाल बहादु सास्त्री स्टेडियम रख दिया गया अगला प्रस्ट है अफिर्का की किस देश में भारत ने प्रथम भारत अफिर्का ICT ESPO 2015 का आयोजन किया ती हो जाएगा केन्या अफिर्की देश केन्या में भारत ने प्रथम भारत अफिर्का ICT ESPO 2015 का आयोजन किया अगला है उहन ओपन महिला इकल खिताब 2015 किसने जीता ती हो जाएगा वीनस विलियम्स उहन ओपन महिला टेनिस टूर्नामेंट है जो 27 सितंबर से 3 अक्टूबर 2015 के बीच अप्टिक्स वैले अंतराष्टिय डेसिंग किन्द उहन चीन में खिला गया जिसका एकल किताब वीनस विलियम्स में जीता था यह WTA प्रीमियम फाइब टूर्नामेंट का भाग है जबकि वर्स 2019 में उहन ओपेन महिला एकल किताब अरीना सावा लेनका ने जीता था अगला है कबड़ी विश्व कप 2016 में किस खिलाड़ी के सर्वस्रेश्ट आकर्मर करता का खिताब दिया गया है तिया जगा अजय थापो अहमदाबाद में खेले गए कबड़ी विश्व कप 2016 में भाइनल में भारत ने इरान को 38-39 से प्राजित कर लागातार तीसरी बार कबड़ी विश्व कप का खिताब अपने नाम किया इस विश्व कप में अजय थाकुर को सर्व स्रेश्ट आकर्मर करता खिलाडी की खिताब से नवाजा गया इन्होंने कुल बारा अंकर जुटाए अगला प्रश्ण है जली कट्टू किसके साथ जुड़ा है तिया जाएगा पोंगल क्या जाएगा पोंगल जली कट्टू तमील नाड का एक परमपरागत खेल है जो पोंगल तेवहार पर आयुजित किया जाता है इस खेल के तहट गाउं की ताकतवर और मजबूत बैलों के सिखों से भरी थैली बांधी जाती है और उस बैल को लोगों की भीड में खुला छोड़ दिया जाता है फिर लोग उस सिख्की की थैली को फ्राप्त करने के लिए बैल को काबू करने का पर्यास करते हैं जो उस बैल को काबू में कर लेता है उसी विजेता घोसित कर इनाम लिया जाता है अगला क्वेशन है दोस्तों मोटो जीपी चैंपियनसीप किस खेल या दोड़ रेस के लिए आयुजित की जाती है यह जाएगा मोटर साइकल रेस मोटो जीपी चैंपियनसीप मोटर साइकल रेस से संबंदी थैं मोटो जीपी के वर्स 2018 का किताब जापान के मार्क वेश ने जीता अगला प्रश्न है भारत में इन पडोसी देशों में से कौन सा देश गलत तरीकी से अपनी राष्टे खेल से मेल खाता है तीक जागा बांगला देश क्रिकेट बांगला देश का राश्टी खेल कबड़ी है कबड़ी का उद्गम भारत में माना जाता है अफगानिस्तान का राश्टी खेल बुझ कासी भुटान का तिरंदाजी और नेपाल का बॉली बॉल है अगला प्रस्ण है पोकेमान गो जो हाल ही में बड़ी सुर्खियों में रहा किससे संबंधी थैति यह जाएगा मुबाइल गेम से पोकेमान गो एक फ्री टू प्ले अस्थान अधारित रियालिटी गेम है इसको निया नरीक कंपनी द्वारा iOS Android तथा 51 डिवाइसों के लिए बनाया गया है दस्वा टॉपिक है भारतिय अनुसंधान संगठन इसमें है वर्स 2015 में भारत द्वारा अंटार्क टिका में अस्थापित अनुसंधान स्टेशन का क्या नाम है ती हो जाएगा भारतिया वर्स 2015 में भारत द्वारा अंटार्क टिका में भारती अनुसंधान स्टेशन अस्थापित किया है इससे पुर्व भारत द्वारा अंटार्क टिका महादीत में दो अनुसंधान किंद्र दचिर गंगोतरी 1984 तथा मैतरी 1988 में अस्थापित किये गये थे अगला प्रश्ण है अंटार्कितिका में भारत के कितने अनुसंधान इस्टेशन है यह उजाएगा तीन क्या उजाएगा तीन भारत का हिमादरी इस्टेशन इस्थित है यह आर्कटिक में इस्थित है हिमादरी इस्टेशन भारत का पहला आर्कटिक रिसर्च इस्थित है यह पीट्स बरजन स्वाल बार्ड नार्वे में इस्थित यह आर्कटिक रिसर्च वेश में अस्थावी थै इसका उदगाटन एक जुलाई 2008 में किया गया था यह उत्तरी ध्रोसे 1200 किलोमेटर की दूरी पर इस्थित है अगला है भारतिय दलहन अनुसंधान अवस्थित है यह जाएगा कानपुर में तो भारती दलहन अनुसंधान कानपूर उत्तर परदेश में इस्तित है इसकी अस्थापना 1923 स्पी में की गई थी अगला है भारती का पास अनुसंधान संस्थान कहां इस्तित है तियो जाएगा नागपूर में केंदरी का पास अनुसंधान केंदर नागपूर महराष्ट्र में इस्तित है इसकी अस्थापना 1936 इस भी में होई थी कुछ प्रमुक राष्टे अनुसंधान केंदर निम्न लिखित है केंदरी चावल अनुसंधान केंदर कटक ओडिसा में राष्टे गन्ना अनुसंधान केंद्र लखनव उत्तर परदेश केंदरी आलू अनुसंधान केंद्र सिमला हिमांचल परदेश केंदरी तमबाको अनुसंधान केंद्र आंधर परदेश राज मुंदरी राष्टे वन अनुसंधान संस्थान देहरा दोन उत्तरा खंड आगला प्रस्ण है सुची एक और सुची दो को मिलाईएं तिसमें हो जाएगा इंडियन ग्रेल स्टूरेज मैनेजमेंट एंड रिसर्च इंस्ट्यूट ते हो जाएगा हापुड क्या हो जाएगा हापुड राष्ट्रिय उद्मिता इवं लगु ब्योसाय विकास संस्थान तिये ये नोयडा और गोविंद बल्लभ पंत सामाजिक विज्ञान संस्था ये इलहाबाद में है और हरिस चंद्र अनुसंधान संस्थान ये इलहाबाद में है इसमें आपका आपसन इसरी हो जाएगा आगे है इंडियन ग्रेन इस्टूरेज मैनेजमेंट इवं रिसर्च इंस्ट्यूट हापूर राष्ट्य उद्मिता इवं लगु ब्योसाय विकास संस्थान नोयडा गोविंद बल्लभ पंत सामाजिक विज्ञान संस्था इलहाबाद हरिस चंद्र अनुसंधान संस्था इलहाबाद आगला प्रश्ण है हरिस चंद्र अनुसंधान संस्थान कहां इस्तित है ती हो जाएगा इलहाबाद में हरिस चंद्र अनुसंधान संस्थान एच आर आई गडित और सैध्धान्तिक भौत्तिकी के सोध में समत्पित एक परमुक संस्था है यह इलहाबाद पर तो इसरो का मुख्याला हो जाएगा बैंगलोर क्या जाएगा बैंगलोर भारती अंतरिच अनुसंधान संगतन इसरो भारत का राष्टी अंतरिच संस्थान है इसका मुख्याला करनाटक प्रांत की राजधानी बंगलूरू में है इसरो की अस्थापना 1979 में हुई थी आगला प्रस्ष्ण है B.A.R.C. कहां इस्तित है यह हो जागा ट्रांबे क्या हो जागा ट्रांबे भाभा प्रमाण अनुसंधान केंद्र B.A.R.C. महराष्ट के मुंबई के उत्तर पूर्व उपनागा ट्रांबे में इस्तित है या भारा सरकार के परमार उर्जा विभाग के अंतरगर नावी के विज्ञानेवं अभियांत्री की तथा बहु विशाय नावी के अनुसंधान किंद्र है 11 टापिक है प्रसिद पुष्टके और लेखर इसमें प्रस्ट है इसमें राष्टपती ने अपनी जीवन से संबंदित उन घटना चक्रों का वर्डन किया है जो सन 1890 से सनusc 296 के मध्य घटी थी अगला है मधुसाला किन की कृति है तो मधुसाला किन की कृति है तो यह जागा से हरिवन स्राय बच्चन का आगे है इसमें हरिवन्स राय वच्चन, मधु साला, मैथली सरणगुत, भारत भारती, रवीद नाट्टेगुर, चितरांगदा, गितांजली, चंडा लिका, गार्ड़नर, हंग्री, स्टोन्स और जैसंकर प्रसाद का कामायनी, आसु और लहर अगला प्रस्ण है, माई कंट्री, माई लाइफ, किसकी आत्म कता है, तो यह हो जाएगा, लाल कृष्ण आडवानी, माई कंट्री, माई लाइफ, लाल कृष्ण आडवानी की आत्म कता है, और गिल्टी मैन, आप इंडियाज, पार्टिसन, डाक्टर राम, मनोहर लोया की आत अगला पुरस्ण है वेटो वाली बिद्वा किसके द्वारा लिखी गई लगव कथा है यह प्रीम चंद्र का कौन से किताब सरुजनी नैडू द्वारा लिखित नहीं है तो कौन सा नहीं है तो अगला है the पुस्तक सरुजनी नैडू द्वारा लिखी गई है जबकि पुस्तक की लेख ग्रीम ब्रदर्स है पुस्तक की खलील जिब्रान ने भी एक पुस्तक लिखी है अगला प्रस्त है डाटर आफ द इस्त नामक पुस्तक की लेखी का पुस्तक की लेखी का पुस्तक की पुस्तक की लेखी का पुस्तक की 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 प अगला प्रश्ण है हिंदी नाटक अंधिर नगरी के रचाईता कौन है तिये है भारतिन्दू हरिस चंद्र आगे है मुन्सी प्रेंचंद्र गोदान कर्म भोमी गवन डंग भोमी भारतिन्द भरिस चंद्र अंधिर नगरी भारत दोर्दसा धर्म बिर भारति का उजगा गुनाहों का देवता सुरज का सात्मा घोडा और अंधा युग विसाख दत का मुद्रा राच्छस अगला प्रश्ण है वेन दरीवर स्लिप्स उपन्यास किसकी द्वारा लिखी गई है यह हो जाएगा इस्टेरीन कायर क्या हो जाएगा इस्टेरीन कायर का हिंदू प्रुसकार प्रदान किया गया द्वारा लिखी गई कुछ आन्य पुष्टके हैं तेरिबल मैटी आर्ची मारी वीटर आर्म वुड फारेश्ट सौंग और दरेन मेडेन एंड दर वियर मैं आधी अगला प्रश्ण है सु ब्रम्याम भारती एक प्रसिध थे तो क्या थे तियो जागा कभी थे सु ब्रम्याम भारती एक प्रसिध तमील कभी एवं सुतंतरता संगराम से नाली थे इन्हें महा कभी भारती मार की नाम से भी जाना जाता है इनकी प्रमुक रचना है स्वदे समित्रम चक्रवरती और इंडिया सुर्योदयम कर्म योगी आधी है अगला है ये सुटेबल बाय पुस्ता के लेखक कौन है तियो जागा बिक्रम सेथ एक सुटेबल बाय पुस्ता के लेखक बिक्रम सेथ है बिक्रम सेथ एक प्रसीद भारती उपन्यास का रिवम कभी है ये भारत के सरुच नियाल की पहली महिला मुक्य नाधिस दीला सेथ के पुत्र है इनकी द्वारा लिखे गए कुछ अने उपन्यास दो गोल्डेन गेट उनिसो चियासी एन इकोल म्यूजिक उनिसो निन्यादबे और टू लाइप से आधि है अगला है इसमें कैंसर जैसे बिमारियों को मात देकर मैदान में लोटने की दास्तान है अगला प्रश्न है माई ट्रूथ नामक पुस्तक की लेखी का इंद्रा गांधी है ये भारत की पहली महिला प्रधान मंत्री थी इन्हें वर्स 1971 में भारत रत्न प्रदान किया गया अगला है निम्रिखित में से नेम से पुस्तक की रचाईता कौन है की हो जाएगा जुम्पा लाहिरी क्या हो जाएगा जुम्पा लाहिरी नेम से पुस्तक की लेखी का भारतिय मोल की अमेर्की नागरी की जुम्पा लाहिरी है अगला है मिट्टी की बारात नामक कविता संग्रा के लेखा कौन है तो यह जगा सिव मंगल सिंग सुमन सिव मंगल सिंग सुमन का जर्म उत्तर परदेश की उन्नाव जिले में हुआ था मिट्टी की बारात 1972 इस्वी में नामक कविता संग्रा के लेखा के सिव मंगल सिव सुमन है जिसकी रचना के लिए 1974 इसमी में साहित अकादमी पुरुसकार प्रदान किया गया था कुछ परमुख लेखा क्यों उनसे संबंदित परमुख पुस्तकी निम्नवत है असव भोस बुद्ध चरित बाडभट कादमबरी सूर दास सूर सागल साहित लहरी सुद्रक मृच कटिकम रमींद नाट्य गवन गीतांजले प्रेम चंद्र गोदान गवन रंग भूम एवं कर्भ भूम सुमित्रा नंद पंत चुप चितंबरा रामधारी सिंग दिनकर उर् कुरू छेत्र, महादेवी वर्मा, यामा और सुरिकान तिरपाठी निराला अनामिका अगला प्रस्ण है लाड़ आफ द लाइंज कुस्ता के लेखा कौन है यह विलियम गोल्डिंग लाड़ आफ लाइंज मक्यों के भगवान गिलियम गोल्डिंग द्वारा वर्स 1954 में लिखित एक उपन्यास है यह गिल जेजब नामक दुष्ट यहुदी द्योता का साधिक अनुवाद है जो फिलिस्तिन के एक्रोन सहर में पूजा जाता था अगला प्रश्ण है गीत गुबिंद पूस्टा के लेखा का यह कौन है इसमें हो जाएगा जयदेव क्या हो जाएगा जयदेव गेत गुबिंद जय दे की काब्य रचना है, इसमें स्रे किरिष्ण की गूपी काओं के साथ रास लिला राधा वियोग वर्दन किरिष्ण के लिए व्र्याकुलता, क्रिष्ण की राधा के लिए उतकंठा, राधा की सक्षी द्वारा राधा के बिरः संथाप आध का वर्ड निले कनी विबूटिंग गवर्मेंट पुस्तक के लेखर नंदन निले कनी है नंदन नंदन है नंदन निले कनी भारती विशिष्ट पहचान राधी करण यू आईडी ए आई के पुर्व अध्यस्ति यह पुस्तक नौमबर 2015 में प्रकासित होई इसकी तहत सह लेखक बिरल सा अगला प्रस्ण है अतीत के जल चित्र किस लेखर द्वारा लिखा हुआ उपन्यास है तिह हो जाएगा महादेवी वर्मा अतीत के जल चित्र महादेवी वर्मा द्वारा रचित एक रेखा चित्र है महादेवी के रेखा चित्रों की यह विशेस्ता भी है कि उनकी चरित्र चित्रड का तत्त प्रमुख रहा है अगला है दपोष्ट अमेरिकन वर्ड नाम पुस्तक के लेखक है ती हो जाएगा फरीदा जाकारिया क्या हो जाएगा फरीदा जाकारिया दपोष्ट अमेरिकन वर्ड पुस्तक के लेखक फरीद जाकारिया है जो एक अमेरिकी पत्रकार ह इस किताब में उन्होंने दुनिया भर में उदार लोग तंत्र के प्रसार के लिए अमेरिका को धन्यवा दिया है अंगला प्रस्ण है और संगत मैच की पहचान करें तो इसमें हो जाएगा ब्रोकन विंग इंडिया स्वरी ब्रोकन विंग इंडिरा गांधी इंडिरा गांधी की नहीं बलकी सरोजनी नाडू की रचना है इनकी अने रचना है दो गोल्डेन थ्रेस होल्ड दो वर्ड आफ टाइम दो संग्स आफ टाइम आधी है अने विकल्प सही सुलेमित है अगला प्रश्ण है एक मिनूर स्वरी बाराहवा टोपिक है पुरुसकार एवं विजेता इसमें प्रस्ण है कि किस परियावरण विदने 1997 में मैक्से से पुरुसकार जीता तथा ताज महल और गंगा की सफाई में एक परमुक भूमिका निभाईती हो जाएगा महेंद्र चंद्र मेहता महेंद्र चंद्र मेहता को 1997 इसमी में रैमन मैं से से पुरुसकार दिया गया या पुरुसकार एशिया का नोबेल पुरुसकार है यह पुरुसकार उन्हीं दिया जाता है जो एशिया की विकास को आगे ले जाने में मदद करते हैं महिस चंदर मेहता पर्यावरण विद है उन्होंने ताज महर और गंगा यमना जैसी नदियों को प्रदूसर मुक्त करने का पर्यास किया वह पर्यावरण संदच्छड के लिए और द्योगी के प्रदूसर को रोखने के लिए सैदो पर्यास रत रहे अगला है पहले भारतिय जिन्होंने ग्रैमी जीवन प्रयत्न उपाधी प्राप्त किया है तो पंडित रवी संकर भारत की महान सितार वादक और सास्त्रिय संगीत ग्रैमी जीवन प्रयत्न उपाधी दिया ग्याजिन का जन्म वर्स उन्निस सो बीस में बनारस में हुआ था इन्होंने भारत कनाडा यूरोप तथा अमेरिका में बैले तथा फिल्म के लिए संगीत कमपोच किया इन फिल्मों में चार्ली गांधी और अप्पू त्री लोगी सामिल है रवी संकर को विभीन विश्विद्याले से डाक्टरेट की चौद्र मानक उपाधी मिल चुकी है रवी संकर को तीन गयमी पुरुसकार मिले है इनहें रेमन मैकसे से पुरुसकार पदम भुसड पदम भी भुसड तथा भारत रत भी मिल चुका है रवी संकर की मृत तो बावन वर्स की अवस्था में 11 दिसंबर 2012 को हुई अगला है निमलिखित में से किसली उसी विश्व में दो नोबल पुरुसकार प्राक्ट किये हैं तो कौन है यह हो जाएगा जान बर्दिन जान बर्दिन एक अमेर्की भौतिकी विज्ञानिक तथा इलेक्ट्रिकल इंजिनियर थे उनको भौतिक विज्ञान की छेतर में वर्स 1956 तथा वर्स 1972 में नोबल पुरुसकार दिया गया मैडम क्यूरी को दो बार नोबल पुरुसकार एक भौतिकी तथा दूसरा रसायन सात्र के छेतर में मिला अगला प्रस्ण है निमलिखित में से किसने विभिन विश्यों में दो नोबल पुरुसकार प्राप्त किये हैं तो जाएगा मैडम क्यूरी आगे है मैडम क्यूरी भौतिक विद तथा रसायन सास्त्री थी यह नोबल पुरुसकार जीतने वाली पहली महिला थी वह दो विधाओं में नोबल प्राप्त करने वाली एक मातर महिला है इन्हें वर्स 1903 में इनके पती प्यरी क्यूरी के साथ भौतिकी में रेडियो सक्रियता रथा वर्स 1911 में रसायन सास्त्र में सुध रेडियन की खोज के लिए नोबल पुरुसकार मिला अगला प्रस्ण है ध्यान चंद्र पुरुसकार में कितना नगत इनाम प्रदान किया जाता है तो कितना किया जाता है इसमें आपका हो जाएगा पांच लाख रुपे ध्यान चंद्र पुरुसकार खेंड कुत में जीवन भर के उपलब्दियों के लिए वर्स 2002 में दिया जाने वाला सरोच पुरुसकार है ध्यान चंद्र पुरुसकार में पांच लाख रुपे का नगत धन्रास इनाम की रुप में प्रदान किया जाता है आगला प्रश्ण ह भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला तिरितिय उच्चितम नागरिक पुरुसकार कौन सा है तीव जागा पदम भूसर क्या हो जागा पदम भूसर भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला सरोच नागरिक पुरुसकार भारत रतन है इसके बाद नागरिक छित्र में देश का सबसे बड़ा पुरुसकार पदम पुरुसकार है पदम पुरुषकार कला, साहित, सिच्छा, विज्ञान पथा, टेकनोलोजी, खेल, चिकिस्ता, आदी, किसी भी छेत्र में उलेखनी छेत्र के लिए दिये जाते हैं इस पुरुषकार की तीरी स्रेडिया है पदम भी भूसर उनिसो चववन, पदम भूसर उनिसो चववन, पदम यहां फिर दो बार दे दिया है, इसमें कुछ और होना चाहिए आगे देख लेते हैं, शिरी पदम शिरी तीर गयागा उनिसो तिरासी, नहीं यह भी सही है यहांस फिर देख लेते हैं पदम भी भूसर्ड 1954 पदम भूसर्ड 1954 और पदम सिरी 1983 है अता भारा सरकार द्वारा दिया जाने वाला त्रितिय उच्चतम नागरी पुरुसकार पदम भूसर्ड है अगला प्रसन है परतीक वर्स कितनी नॉबिल पुरुसकार दिये जाते हैं तिय होज़ा अच्च है नॉबिल पुरुसकार नॉबिल फाउन्डेशन द्वारा परतीक वर्स स्वेडिस वेग्यानिक अलफ्रेड नॉबिल की समिती में सांती साहीत भौतिक रसायन चिकिस्टा और अर्थ सास्त के छेत्र में दिया जाता है इन छेत्रों में दिया जाने वाला यह बीसु का सरोच पुरुसकार है इस पुरुसकार की सुर्वात अलफ्रेड वर्ण हार्ड नोबेल ने सन 1901 में की थी पहले नोबेल पुरुसकार पाफ छेत्रों में दिया जाता था अर्थ सास्त्र के लिए पुरुसकार स्वेरी जेस रिक्स बैंक स्वीडिस बैंक द्वारा अपनी तीन सहवी वर्स घाट तीन सव वर्स घाट के उपलच में 1979 में आरब किया इसे अर्थ सास्त्र में नोबेल इसमीद पुरुसकार भी कहा जाता है अगला प्रस्ण है दादा साहे फाल के पुरुसकार किस छेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है तिया हो जाएगा फिल्म क्या हो जाएगा फिल्म आगे हैं दादा साहे फाल के हिंदी सिनेमा की पिता माने जाते हैं इसलिए इनहीं की सम्मान में दादा साहे फाल के पुरुसकार फिल्म जगत में विशेश योगदान हेत दिया जाता है इस पुरुसकार के स्थापना 1969 में की गई थी 2017 में बिनोद खन्न, 2018 में अमताव वच्चन अंगला प्रस्न है भारत का सरोच नागरिक सम्मान कौन सा है तिया जाएगा भारत रतन है भारत का सरोच नागरिक सम्मान भारत रतन है इसकी सुरुवात 1954 में होई थी या 26 चनवली को भारत के राष्टपती के द्वारा प्रदान की जाती है इसके मेडल पर सुरी का चितर अंकित होता है वर्स 2019 में नाना जी देशमुख रड़ो मुखर जी और भुपेर हजारिका को भारत रतन प्रुसकार से सम्मानित किया गया अगला है निम्नमने से किस ब्यक्ति को सरव पर्थम भारत रतन प्रुसकार दिया गया है तियो जाएगा सी राज गुपाला चारी भारत को सरव चुनागरिक सम्मान भारत रतन कला साहित विज्ञान या बड़े पैमाने पर जन सेवा में उतक्रिष्ट कार करने के लिए 26 जनवरी गड़कंद दिवस की औसर पर दिया जाता है यह देश का सबसे बड़ा प्रुसकार है इसकी सुर में भारती राजनीती के चाड़ा के कहे जाने वाले राज गुपाला चारी को भारत रतने से सम्मानित किया गया 1954 में भारत रतने से सम्मानित व्यक्त इस प्रकार है डाक्टर सरुपली, राधा किरिश्णन, चक्रवर्ती, राज गुपाला चारी, डाक्टर चंड सेकर, वैंकट रमड अंगला प्रस्न है अर्जुन प्रुसकार किस छेतर से सम्बंधित है यह जाएगा खेल खूद अर्जुन प्रुसकार खेल कूद के छेतर में प्रदान किया जाता है अर्जुन प्रुसकार 1961 स्पीर में आरम किया गया परतिक वर्स अधिकतम 15 खिलाडियों को उनके और दुतिक खेल के लिए अर्जुन प्रुसकार दिये जाते हैं अगला प्रश्न है वर्स 1913 में वर्स 2014 चौदर की आवद में कितनी भातियों को नोबिल प्रुसकार मिले हैं यह हो जाएगा नौ आगे है नोबिल, विजेता, विशय और वर्स रविग नाथ टाइगोर साहित में 1913 में सीवी रमन भौतिक की छेतर में 1930, डाक्टर हर गुविंद खुराना चिकिस्ता 1968, मदर टिरेसा सांती की छेतर में 1989 89 सुब्रम्यम चंद्र सेखर, सुब्रम्हडयम चंद्र सेखर भौतिक की 1983 में अमर्तिसीर अर्थ सास्त 1998 में वी एस नायपाल साहित्य दो हजार एक में और डाक्टर वेंकट रमन रामन केशन को रासायन के छेतर में 2009 में कैलास सक्त्यार थी सांती की छेतर में 2014 में अगला प्रशन है गोल्डन पीन आफु फ्रीडम पुरुसकार किसे संबंधित है तिया जाएगा पत्रकारिता से गोल्डिन पीन आफ फ्रेडम पुरुसकार अंतराश्टिय पत्रकालता से संबंदित है जो 1961 में सुरू किया गया या पुरुसकार बिश्व समचार संगतन द्वारा ब्यतिया समों को दिया जाता है अगला पुरुसकार संबंदित है जो जाएगा दुग्द उत्पादन में सहकालता को बढ़ावा देने के लिए गोल्ड पुरुसकार दिया जाता है इस पुरुसकार में 22,000 रुपे तथा गय और बचड़े की सिल्ड परतिक जिले में अधिक्तम दुद उत्पाददक को दिया जाता है अगला प्रस्ण है जून 2019 में निमलिखित में से किस लेखन को अंग्रेजी भासा में भारति साहित को सम्रिद बनाने में उनके उत्प्रिष्ट योगदान के लिए जून 2019 में परसिद लेखक अमी ताव घोस को अंग्रेजी में भारति साहित को सम्रिद बनाने में उनके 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 उत्प्रिष्ट योगदान के लिए ग्यान पीट पुरसकार से सम्मानित किया गया ग्यान पीट पुरसकार से सम्मानित होने वाली ये अंग्रेजी के पहले लेखक है साहित और सिच्छा में उनकी सिवाओं के लिए पदम सिरी 2007 और उन्हीं साहित अकादमी 1990 से सम्मानित किया गया है ग्यान फिर्ट पुरुषकार के प्रथम दिजेता जी एस पुरुख 1965 प्रसिद मौलायम लेखक है अगला है निमलिखित पुरुषकारों में से कौन सा पुरुषकार नार्वी की राजा द्वारा प्रस्तूत किया गया है और अक्सर इसे गडित का नोबिल पुरुषकार कहा जाता है प्रतिक वर्स गडित की छित्र में आसाधारण उपलब्दियों के लिए नार्वी की राजा द्वारा प्रदान किया जाता है या गडित की नोबे प्रुसकार की नाम से भी जाना जाता है प्रतिक वर्स या प्रुसकार नार्वी जियन अकादमी आफ साइन्स एंड लेटर्स द्वारा उसलों में प्रदान किया जाता है वर्स 2019 का एविल प्रुसकार कनाडा की गडितग्य करेन उपुहलेन वेक को प्रदान किया गया स्री निवास एस आर वर्धन एक मातर भारते गडितग्य है जिन्हे वर्स 2007 में एविल प्रुसकार से समानित किया गया अगला प्रस्ण है उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री गविंद बल्लव पंत को किस वर्स भारत रतने से समानित किया गया तीव जाएगा 1957 गुबिंद पंडित गुबिंद बल्लव पंत उत्तर प्रदीश की प्रथम मुख्य मंत्री और भारत की चोथे गिरे मंत्री थे सन 1957 में उन्हें भारत रतने से सम्मानित किया गया था तेरावा टापिक है जलवाई परिवर्तन इवं परियावरण इसमें पहला है भारती अपारिश्थित की तंत्र इसमें प्रश्ण है निमलिखित में से कौन सा बायो डिक्रेडेबल जैव निमनिक करडिय सामागरी नहीं है तिसमें हो जाएगा एल्यूमीनियम फोईल क्या हो जाएगा एल्यूमीनियम फोईल जियों की माध्यम से जिन पदातों का राशायनी विंटन संभव है उन्हें जैव निमनिक करडिय बायो डिक्रेडेबल करते हैं जैविक पदात ऑक्सीजन की अनुपस्तिती में अप घटित किये जा सकते हैं एल्यूमीनियम फोईल बायो डिक्रेडेबल नहीं है जबकि कपास जानोरों की हडियां लकडि आदी बायो डिक्रेडेबल है अगला है परितंत्र की दो मोल घटक है तिया जाएगा जीवि और और जीवियां परितंत्र 1935 में एजी टांसले द्वारा पारिस्तित की या परितंत्र की संकल्पनाप रस्तावित की गई टांसले की अनुशार परितंत्र की दो मोल घटक है जिसमें उनकी रस्ना होती है और जैविक और जैविक अगला प्रश्ण है सरु प्रथम पारिस्तित की तंत्र सब्द का परियोग अंगरीज पारिस्तित की वीद एजी टांसले ने अपनी पुस्तक एकोलोजी 1935 में किया पौधी जीव जन्ति युम भौतिक पर्यावरण को सामोहिक रूप से पारिस्थित की तंत्र कहा जाता है, पारिस्थित की वह विझ्यान है जिसके अंतरगरत किसी छेत्र में रहने वाले विभी जीओं के परसपर संबंधों और भौतिक पर्यावरण से उनके संबंधों का अध्यन किया जाता है अगला प्रश्ण है दोस्तों किसी बिसेस भौगोलिक छेतर में पाए जाने वाले पसु समराज को करते हैं तिसमें हो जाएगा फाना क्या हो जाएगा फाना किसी बिसेस भौगोलिक छेतर में पाए जाने वाले पसु समराज को फौना या फाना करते है यह फाना और यह फ्लोरा काते हैं बनस्पतियों के समुहों को अगला है निमलिकित में से कौन सा और जयविक नहीं है तियो जाएगा कवक विकल्प के अनुसार पानी, हवा, मिरिदा और जयविक घटक है जैविक घटक है जैविक घटकों के अंतरगत पर्यावरण में सभी जीव जन्तु समलित हैं जिसमें जल्चर नवचर एवं अस्थलिय जीव आते हैं प्रकास यों ताप जैविक घटकों की अंतरगत पोसर एवं जीवित रहने के लिए अत्यंत जरूरी हो जैसे मृदा, आदलता, हवा एवं असला किरित ये और जैविक घटक होते हैं अगला है टॉपिक है उसमें पर्यावरण संदच्छर और बैस्विक प्रयास पर्यावरण वन येवं जलवाई परिवर्तन मंत्राल ने अक्टूबर 2019 में भारत में इनमी से किस दुल्लब और लुप्त प्राय प्रजाती की संख्या की गण्णा करने का पहला राष्ट्रे प्रोटोकाल आरंब किया था तो ये जागा हीम तेन दुआ आगे हैं पर्यावरण वन येवं जल वाई परिवर्तन मंत्राल ने अक्टूबर 2019 में भारत में दुल्लब और लुप्त प्राय प्रजाती हीम तेन दुआ की संख्या की गण्णा करने का पहला राष्ट्रे प्रोटोकाल प्रारंब किया था इसका उद्दे से आने वादे दसक में दुनिया में हीम तेन्दूए की अबादी को दुगोना करना है इस सर्विचण में भारत के साथ नेपाल, मंगोलिया और रूस सहीत हीम तेन्दूओं की मवजूदगी वाले देश भी सामिल होंगे अगला है चिपको आंदोलन संबंदित है देवजागा पादप सनरचट से चिपको आंदोलन यह एक परियावरण रच्छा पादप सनरचट का आंदोलन था यह भारत के उत्रा खंड राज में किसानों ने बृच्छों की कटाई का व्रोद करने के लिए किया यह आंदोलन ततकालिक उत्तरप्रदेश की चम्गोली जिली में सब्सक्राइब में चलाया गया था अगला प्रश्ण है एक अंतराश्टी आंदोलन जिसका उद्देश से पर्यावरण की समस्या से संबंध होकर विशु को बचाना है कौन सा है इसका उद्देश पर्यावरण की समस्या से संबंध होकर विशु को बचाना है इसकी अस्थापना वर्स 1971 में कनाडा में की गई थी प्यारव में इसका उद्देश अमेरिका द्वारा अलासका में किये जाने वाले नावी की परिचड का बिरोद करना था अगला है राष्टी उद्द्यांत था वन जियो अभ्यारण की प्रस्ण इसमें है भारत में कुल कितने संदचित जैव मंडल बायो इस्फियर रिजर्व है तियो जाएगा अठारा भारत में कुल अठारा संदचित जैव मंडल है जिनमें जियों की आनुवान सिक्ता को बनाए रखने के लिए उन्हें संदाचण प्रदान किया जाता है प्रमुख जैव मंडल आरचित छेत्र निम्न है जैव मंडल रिजर्व और अस्थाप्ता वर्स निल गिरी 1986, नोक रेक 1988, नंदा देवी 1988, मानस 1989, मनार की खाड़ी 1989 आगे है इसमें ग्रेट नीकुबाल अट 1989, सुन्दरवन 1989, सीमली पाल 1984 डिब्रू सैखोवा 1997, दिहाग देबांग 1998, पंच मडी 1999, कंचन जंगा 2000 अगस्त्याम लाई 2001, अचानक मार अमर कंटक 2005, कच्छ या ज्यान भारती 2008 सीत रिगिस्तान 2009, सेशा चालम पहाड़िया 2010 और पंच सबसे नया 2011 अगला प्रश्ण है, दान डेली वनी जीव अभ्यारण भारत के किस राजी में इस्तित है, यह अभ्यारण अभ्यारण 866 दसनो 46 वर्ग केमी छितर में फैला हुआ है, यह अभ्यारण पच्छी प्रेमियों का स्वर्ग कहा जाता है, यहां पच्छीों की लगभग 200 प्रजातियां पाई जाती हैं, यहां के परमुक जिव, हान वील, चितकबरा, हाटील, काला पिंथर, माला वाट ग भोकनी वाले हीरण, हाथी, किंग, कोपरा तथा, मगर मच आद जीव पाए जाते हैं, अगला प्रस्ने दोस्तों, कीठम जील और सुर सरोवर पच्छी अभ्यारण निम्लिखित, किस सहर के पास इस्तित है थी होजाएगा, आगरा कीठम जील सिकंद्रा से 12 किलो मीटर और आगरा से 20 किलो मीटर दूर नेशनल हाईवे टू एन एश्टू पर इस्तित है, कीठम जील के साथ एक पच्छी बिहार है, जिसे सुर सरोवर पच्छी बिहार के नाम से है इस पच्छी बिहार में अस्थानी वो परवासी पच्छीों की 100 से जादा प्रजातियां है, साथ ही 12 प्रजातियां की अस्थन पाई और 18 प्रजाति के सरी स्रिप का भी यह ठीकाना है अगला प्रश्ण है, इरा वी कूलम राष्टिय उद्यान किस राज में इस्तित है ती हो जाएगा केरल इरा वी कूलम राष्टिय उद्यान केरल राज के इडुकी जिले में पस्चमी घाट में इस्तित है जिसका छेतरफल 97 वर्ग किलो मिटर है यह उद्यान तितिलियों, जानवरों और पच्छियों के अनेक दुरलव परजातियों के लिए जाना जाता है यह उद्यान चाय के बागान और साथी लहरदार परवतों पर धूंद की चादर का एक नजारा पेश करता है आगे हैं ठटे कड़ पच्छी अभ्यारण कहां इस्तित है तो यह हो जाएगा केरल क्या हो जाएगा केरल ठटे कड़ पच्छी अभ्यारण कोड मंगलम केरल में इस्तित है इसकी अस्थापना सन 18-1986 में 25 वद किलो मीटर में की गई थी अगला है भद्रा वन जीव अभ्यारण किस राज में इस्तित यह जाएगा करना टक भारत के कुछ परमुक वन जीव अभ्यारण तथा उनसे संबंधित राच निवनवत है हजारी बाग वन जीव अभ्यारण जारखंड गीर राष्टे उद्यान गुजरात जेम कारविट राष्टे उद्यान उत्राखंड में दुर्भा राष्टे उद्यान उत्तरप्रदेश चंद प्रभा अभ्यारण उत्तरप्रदेश सिमली पाल वन जीव अभ्यारण उडिशा मुदूम लाई वनिजिव अभ्यारण तमील नाडू बांदी पूर राष्टी उद्यान करनाटक भद्रा वनिजिव अभ्यारण करनाटक में पकाल वनिजिव अभ्यारण आंद प्रदेश मानस राष्टे उद्यान असम काजी रंगा राष्टे उद्यान असम और घाना पच्छी विहार राजस्थान और रड थंभर वनिजिव अभ्यारण भी राजस्थान में है अगला प्रदूसर्ड के प्रस्ण है इसमें है निमलिखित में से क्या जली अलिकाय में होने वाले प्रदूसर्ड में युगदान प्रदान नहीं करता थी हो जाएगा ओजोन क्या हो जाएगा ओजोन जल के भौतिक रसायनिक वजय अभिलच्डों में होने वाले अना पिछित परिवर्तन को ही जल प्रदूसर्ड करते हैं परमुख जल प्रदूसर्ड भारी दातु माइक्रो प्लास्टिकस कीट नासक और सेनिक फुलॉराइड वा यूरेनियम है जो वर्तमान में जल प्रदू ज़ित परिवर्तन को प्रदूसर्ड का कारण नहीं हैं जल प्रदूसर्ड से होनी वाली परमुख बिमारिया बलैप पूड त्वेचा का कैंसर डाइरिया टाइप हाइड अतिसार है जा हेपिट्टाइटिस पीलिया कोबर पीठ आदी आ हैं जल प्रदूसर्ड को कम करनी वजल संदच्छड के लिए रियोडी जेनेरियों में उन्निस सो बान्वी में आयोजीत सन्यूत राष्ट की परियावरण वविकास बैठक में स्वच जल हित एक अंतराष्टी दिवस मनाने का निड़ लिया गया और बाइस मार्च को प्रती वर्ष्ट विश्वजल संदच्छड दिवस की रूप में मनाया जाता है आगे हैं पाल्थे नियम को कैसे जेव एजेन्टों का उप्योग करकी नियंतरित किया जा सकता है तिहों जाई गो ग्रामा बी को लो राटा पार्थे नियम को जाई गो ग्रामा बी को लो राटा जिनको का परियोग करकी नियंतरित किया जाता है पार्थे नियम या गाजर घास आयातित यहों की साथ आनी वाली प्रजाती है जो प्राग कड इलर्जी का कारण होती है गाजर के जैसे दिखने की कारण इसे गाजर घास के नाम से जाना जाता है अगला है निम प्रदूसक एजेंटों में से कौन सा एजेंट ओजुन परत में छीर बनाने के लिए जिम्मेदार है क्या हो जाएगा CFC क्या हो जाएगा क्लोरो फ्लोरो कारवन वाई मंडल में बिद्यमान ओजुन परत सुरे से आनी वाली हानिकारत परावेगनी किरोडों को रोकनी का कारे करती है इससे पिर्थिवी पर जीवन की सुरच्छा होती है ओजुन परत में छीर बनाने के लिए जिम्मेदार गैस CFC है लोजन्स नाइट्रस ऑक्साइड अन्टुो ट्राई क्लोरो एथिलीन है लोजन वन टुवन वन और थर्टी वन इत्याद है अगला है खतरनाक कच्रों में पाए जाने वाले दो रसायनी पदार्थों की प्रथ्यच प्रभाव की फल स्वरूप मृत्ट हो सकती है मरकरी और सायनाइड क्या हो जाएगा मरकरी और सायनाइड खतरनाक कच्रों में पाए जाने वाले दो रसायनिक पदार्थ मरकरी वो सायनाइट के प्रत्यच प्रभाव के फल सुरूप में तो हो सकती है पारा मरकरी पानी में घुलकर मिथायल मरकरी बनाती है पारा वास्प में घुलकर सांस लेने में परिशानी करता है धर्मा मीटर बेरो मीटर आज बनाने में पारा का परियोग होता है अगला है निमलिखित में से कौन सा बिकल्प मीथेन के उतसरजन का सुरोत नहीं है तियोजागा मोटर वाहन मिथेन, मिथानो, जेनिक नामक जिवारु द्वारा जैविक प्रकिरिया से उत्पन होता है चावल या धान के खेतों तधा गन्ने के खेतों में जल भराव यो उस्र प्रकिर्थ की मिठी मिथानो, जेनेसिस, हेत आदर्स इस्तिती प्राप्त करती है मिथेनो, जेनेसिस, वास्तों में मिथेन और कारवन डाई आकसाइड का उत्पादन है जो मिथेनो, जेनिक द्वारा संचालित जैविक प्रकिरियाओं द्वारा उत्पन होता है धान के खेतों में परियुक्त जैवी पदार्थों को मीथिन के उतसर्जन के संभावी स्रोत है जैसे कि चावल की भूसी धान के खेत गन्य के खेत तदा पसु धन मीथिन के उतसर्जन का स्रोत है मोटर वाहन मीथिन उसरजन का सुरोत नहीं है ये कारवन मोनो अक्साइड एवं सन्फर डाई अक्साइड उत्पन करते हैं अगला प्रश्ण है फ्लाई एस है फ्लाई एस क्या है? तो एस के लगो कड़ है उड़न राख या फ्लाई एस इसके लगो कड़ है उड़न राक बहुत थी चीजों जैसे कोईला को जलानी से निर्मित पदार्थ जो महीन कड़ों से निर्मित होती ये हलके कड़ उतसर्जिस गैसों के साथ उपर उठ जाते हैं जो राक उपर नहीं उठती वह पीदी की राक कहलाती है कोईलिक से चनली वाली बुद्धत सन्यंतरों से उत्पन फ्लाई एस उड़न राक प्राय चिमीनियों से गरहड कर ली जाती हैं सभी फ्लाई एस एस आई ओटू और सी एफ वो होती हैं अगला है ताज महल को किस से किसकी प्रभाव का खत्रा है देह जाएगा यस ओटू सलफर डाय अकसाइड मुगन बादसासा जहां दवारा बनाए गए ताज महल को सलफर डाय अकसाइड से खत्रा है आज कलकार खानों से निकलने वाला SO2AN2O से ताज महल की पत्थों का छरण हो रहा है जिससे ताज महल की चमक फीकी पढ़ती जा रही है अगला प्रस्ट है कोली फॉर्म जिवाडों की संख्या निमलिकित में से किसके बारे में एक अनुमान प्रदान करती है दियो जाएगा नदी के जल में सुच्म जीवी प्रदूसर कोली फॉर्म जिवाडों की संख्या नदी के जल में सुच्म जीवी संदूसर के बारे में एक अनुमान प्रदान करती है कोली फॉर्म बिशिष्ट जिवाडों का समुम होता है जो मिट्टी खराब सब्जियों पसू के मल गंदी जल में पाए जाते हैं अगला प्रश्ण है भू छरड किसके द्वारा रोका जा सकता है तियो जगा वन रोपड मृदा अप्रदन या भू छरड का अर्थ है मृदा करों का किसी भी वाह कारणों जैसे तेज हवा वर्षा द्वारा मिट्टी का अस्थान आंतरण होना मृदा छरड अधिकतर मृदा उर्वरता का हरास करता है मिरिदा अपल्दन को रोकने के लिए उपाया है वनार ओपर समुच जुताई और पट्टीदार खेती अगला प्रश्ण है वनों की कमी नगरी करण और प्रदूसर का बढ़ना सभी निम्रिकित किस कारण से है यह जगा आबादी बढ़ना आगे हैं वनों की कमी नगरी करण और प्रदूसर का प्रमुक कारण जनसंख्या ब्रिद्धी है जनसंख्या ब्रिद्धी के कारण छोटे छोटे कस्पे सहरों में और छोटे छोटे सहर माहा नगरों में परिवर्दित होते जा रहे हैं जनसंख्या ब्रिद्धी के कारण नए आवाज और अधिक खाद्यान की आवसकता होती है जिसके लिए बनों की कटाई करके यहां किरिसिख की जाती है तधा इमार्ती लकडियों फरनीचर आधि के लिए ब्रिच्छों की कटाई की जाती है बेच्छों की कमी से वाता वरण में कारण डाई आउक्साइड की ब्रिद्धी होती है जनसंख्या ब्रिद्धी के कारण परिवहर में ब्रिद्धी होती है जिससे निकलने वाले धुए कारण मोनो अक्साइड से प्रदूसर फैलता है अगला है हरित ग्रिय परवाई या वाई परिवर्तन के फ्रस्न इसमें है निमलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है तिसमें हो जाएगा नाइट्रोजन नाइट्रोजन गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है यह वाई मंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है यो एस परियावरण सुरच्छा एजेंसी के मुताबिक जो गैसे उसमा को वाई मंडल से बाहर नहीं जानी देती उन्हीं ग्रीन हाउस गैस करते हैं जैसे कारवन डाई अकसाइड, मीथीन, नाइटरस अकसाइड, क्लूरो फ्लूरो कारवन, जल वास्प आदी ग्रीन हाउस गैसों में सबसे जादा उतसरजन कारवन डाई अकसाइड गैस का होता है, इस गैस का उतसरजन पेट्रोलियम इधन के दहन की रूप में होता है धान के खेत में एवं पसू के जुगाली करने में मीथेन सी एच फूल गैस उतसरजित होती है अगला प्रश्ण है, निमलिखित में से क्या ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो क्या एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तियो जागा कारवन मोनो अकसाइड वाई मंडल में उसमा रोधी गैसों की मात्रा बढ़ जाने की कारण वाई मंडल की ओसत तापमान में भिद्धी हो जाने को ही ग्रीन हाउस प्रभाव अत्वा भू मंडलिय तापमान कहा जाता है ग्रीन हाउस गैस की संकल्पना सर्व पर्थम 1827 स्पी में जोसेप फोरियर ने की थी वाई मंडल में पाई जाने वाली प्रमुख ग्रीन हाउस गैसे हैं जल वास्प, कारवन डाई, अक्साइड, CO2, मीथेन, CH4, कुलोरो फ्लोरो कारवन, CFC, नाइट्रस अक्साइड, NO2 तदा ओजोन, O3 आदी है जबकि कारवन, मोनो, अक्साइड, CO, एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है क्योटो प्रोटोकाल, अंतराश्टे समझोती की तहत, UNFCCC, United National Framework, Convention, Climate Change के संबंध है ग्रीन हाउस प्रवा को काम करने के लिए फरवरी 2005 से प्रभावी कर दिया गया अगला क्रस्ण है निम्द गैसों में कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है इसमें हो जाएगा O2, क्या हो जाएगा O2 आगे है इसमें ग्रीन हाउस प्रभाव एक प्राकितिक प्रकिरिया है जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह की वातावरण में मौजूद कुछ गैसे उस ग्रह या उपग्रह की वातावरण की ताप को अपेच्छा क्रिद बढ़ाने में मदद करती है बिस सुब्यापी ताप ब्रिधी के पीछे मुख्यतह कारवन डाय अक्साइड सी ओटू गैस जिसे ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है प्रमुक्र ग्रीन हाउस गैसे है जलवास्प, CO2, CH4, NO2 और O2 इत्यादि अगला प्रस्ण है क्रिसी के ग्रीन हाउस का एक तरीका जहां उन्नत ग्रीन हाउस प्रद्योगी की जैसे ही हाइड्रो, पोनिक्स और येरो, पोनिक्स का उप्योग करके सहरों में बहु मंजला इमारत के अंदर वालिजिक रूप से बेवहार फसलों की खेती की जाती है तिसमें होगा लंबत खेती लंबत खेती क्रीसी के ग्रीन हाउस का एक तरीका है जहां उन्नत ग्रीन हाउस प्रद्योगी की जैसे कि हाइडरोपोनिक्स और एरोपोनिक्स का उप्यूप करके सहरों में बहु मंजीली इमार्तों के अंदर वाड़ी जिक रूप से बहु हारे फसलों की खेती की जाती है अगला प्रस्ण है किसी छित्र से उत्पन होने वाले मीथिन गैस के अतरिक्त एक मुख ग्रीन हाउस गैस जी एच जी क्या है यह हो जाएगा नाइट्रस अक्साइड क्या हो जाएगा नाइट्रस अक्साइड किसी छित्र में उत्पन होने वाले मीथिन और नाइट्रस अक्साइड गैसे हैं जो ग्रीन हाउस गैस भूम से नाइट्रोजन प्राप्त कर अक्सीजन किरिया करके एन्टू ओ बनाती है अगला प्रश्ण है परियावरण बिविद के प्रश्ण इसमें है निमनलिखित में से किस राज ने सरुप्रथम भूमिगत जल की कमी से बचनी के लिए पर्तिक भवन में बारिस के पानी के संग्रहर को अनिवार किया थाती हो जाएगा अगला प्रश्ण है काराधान कानून संसोधन अधिनियम 2017 ने किस वर्स से स्वच उर्जा उपकरण को प्रति अस्थापित किया है तिह जाएगा जी एश्टी प्रति पूर्टी उपकर काराधान कानून संसोधन अधिनियम 2017 के तहट स्वच उर्जा उपकरण को जी एश्टी प्रति पूर्टी उपकरण से प्रति अस्थापित किया गया इसके अस्थान पर कोईला उत्पादन पर उपकर का प्रवधान किया गया अगला प्रस्था है निमलिखित में से किसके परिड़ाम स्वदोप पानी की गुर्वत्ता में गिरावट आई है तिया जगा गंधी पानी का सही से निप्तारा नो करने की कारण पानी की गुर्वत्ता में गिरावट आई है अगला प्रस्था है भारत में एसा कौन सा पहला और एक मात्र राजे है जहां छट पर बरसाद की पानी की संग्रहड ढाचो का निरमार सभी घरों के लिए अनिमार्य है तिया जगा तमील नाडु भारत में तमील नाडु पहला एक मातर राज है जहां जट पर बरसाद के पानी के संग्रहड धाचों का निर्मार सभी घरों के लिए अनिवार है अगला प्रश्ण है हाल ही में उत्तर प्रदेश राज का नाम गीनी जबुक आफ वर्ड रिकार्ट में मुख्य मंत्री अखली स्यादों द्वारा चलाए गए किस अभ्यान के लिए दर्ज किया गया है तियो जागा क्यून यूपी ग्रीन यूपी प्रस्ण काल के समय उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री अखली स्यादों द्वारा साथ नौबर 2015 को ग्रीन यूपी ग्रीन यूपी अभ्यान के तहत एक दिन में विभीन जीलों में दस लाग से अधिक व्रिच्छारों पड़ किया गया इस अभ्यान के तहत उत्तर प्रदेश राज का नाम गीनीज बुक आफ वर्ड रिकार्ड में समलित किया गया अगला प्रश्ण है नगर पालिका के कूड़े कचले एक बड़े करनेस में जलाए जाते हैं इस करनेस को क्या कहा जाता है तियो जाएगा इनसीन रेटर क्या मुलते हैं इनसीन रेटर नगर पालिका की कूड़े कचलो को जलानी के लिए एक बड़े फरनेस का उप्रियो किया जाता है जिसे इनसीन रेटर कहते हैं अगला है गलोबल फूट प्रिंट नेटवर्ड की किया स्थापना किस वर्स होई थी तो गलोबल फूट प्रिंट नेटवर्क की अस्थापना 2003 में होई थी 2003 में गलोबल फूट प्रिंट मूल रूप से सन्यू पिराज अमेरिका वेल्जियम और स्वीट जग लेंड में इस्तित एक स्वतंद थिंक टेक है इसका मुख्याल आक लेंड कैली फोलिया में इस्तित है गलोबल फूट प्रिंट नेटवर्क परियावरण पद चिन और जैव छमता सहित को आगे बढ़ानी के लिए उपकरण बिक्सित करना है और बढ़ावा देता है अगला प्रश्ण है हाल में किस राजनी चिडिया घरों यों हीरण उद्यानों में जंगली जानुरों की अधि गरहर की योजना शुरू की है मार्च 2018 तक उपलग जानगारी के अनुसार किस राजनी नवीनी करण सुरूतों का उप्योग करके 12.3 जी डबलू कुल विजले उत्पादन करने की चमता है इसमें हो जाएगा करनाटक करनाटक के पास नवी करणी उर्जा की उत्पादन चमता 1203 जी डबलू है जो की उसकी कुल विद्धूत उर्जा चमता का 27 परतिसत है करनाटक विजले उत्पादन की दिरिश्टी से भारत में प्रथम अस्थान पर बना हुआ है इसके साथ ही करनाटक ने नवी करणी उर्जा का उत्पादन के मामले में नीदरलेंड और डेन मार्क जैसे यूरोपी देश्टों को पीछे छोड़ दिया है अगला प्रस्न है यहां से आपके प्रस्न समाप्त हो गया है ये टोपिक आपके पूरे हो गया अगले वीडियो में पढ़ाओंगी यदि ये वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक सेर एंड शब्स्क्राइब जरू कीजेगा धन्यवाद दोस्तों